और यह लाइव चर्चा के कार्यक्रम के आज का जो विषय है, चलता फिरता तीर्थ कौन सा? किसी चलते फिरते तीर्थ के बारे में यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास जी चर्चा करते हैं। फिर गुरु से मिलने वाले चार फल कौन से होते हैं, कुछ इस पर भी हम आज चर्चा करेंगे। तो गोस्वामी तुलसीदास जी तीर्थ को समझाने का प्रयास करते हैं कि तीर्थ क्या है और कैसे समझाते हैं वो तीर्थ को। तो पहले संतों के, संतों का गुणगान करते हैं, संतों की का महिमा गान और उनका, उनकी विशेषता को बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो उनकी विशेषता क्या है? साधु चरित शुभ चरित कपासु, निरस विसद गुणमय फल जासु। जो सही दुख पर छिद्र दुरावा, बंदनीय जही जगजस पावा। इस साधु का चरित्र जो है वो कपास के समान है। वह कपास क्या होता है जिससे कि कपड़े बनते हैं। तो कपास जो होता है वो गुणमय होता है, लेकिन उदासीन होता है, विशद होता है, नीरस होता है, लेकिन गुण बहुत है उसके अंदर, उससे अच्छे कपड़े बन सकते हैं। तो उज्जवल वस्त्रों का निर्माण कपास से होता है। तो संत जो होते हैं वो कपास के समान ही गुणमय होते हैं। जो सही दुख पर छिद्र दुरावा, अर्थात कि दूसरों के वस्त्र का रूप धारण करके दूसरों के कमियों को ढकते हैं, दूसरों के कमियों को ढकते हैं, और जो उनकी संगत करता है, जो संतों की संगत करता है, निश्चय ही उसकी भी कमियां ढक जाती हैं। और जो उनका संग देता है उनका भी बंधन होना शुरू हो जाता है, उनकी भी वंदना शुरू हो जाती है, जो संतों का संग देता है। तो कुछ इस प्रकार से गोस्वामी तुलसीदास जी संतों की विशेषता लिखते हैं। अब इसी विशेषता को बढ़ाते हुए वो कहते हैं, मुद मंगल में संत समाजू, जो जग जंगम तीरथ राजू। राम भक्ति जहां सुरसरी धारा, सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा। कि जो संतों का समाज है वह परम आनंदमयी, परम कल्याणमयी है, मंगलमय है वो। मुद मंगलमय संत समाजू, जो जग जंगम तीर्थ राजू, अर्थात जो तीर्थ राज है। तीर्थराज बोलते हैं प्रयाग को, तीर्थराज प्रयाग, तीर्थराज प्रयाग। तीर्थ होता है लेकिन जब अवधि में लिखा जाता है तो तीर्थ लिखा जाता है।
तो इसीलिए गोस्वामी तुलसीदास जी यहाँ तीर्थ राज लिख रहे हैं। तो कभी मानस पढ़ते हुए स्पेलिंग मिस्टेक मत ढूंढिएगा, क्योंकि काव्य लिखा गया है और काव्य रचना में उच्चारण के सुविधा के अनुसार, उच्चारण के सुविधा के अनुसार जो भी स्पेलिंग होती है उसे बदला भी जाता है काव्य रचना में विशेष करके। तो गोस्वामी जी वहां ये वैसे भी अवधि लिख रहे हैं तो अवधि में तीर्थ को तीरथ पढ़ेंगे, इसलिए वो कहते हैं तीर्थ राजू। मुदमंगल में संत समाजू, जो जग जंगम तीर्थ राजू, राम भक्ति जह सुर सरिधारा, सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा। कि संतों का जो समाज है वो स्वयं ही चलता फिरता तीर्थ है। जो स्वयं, जो संत हैं वो स्वयं ही चलते फिरते तीर्थराज हैं। वो वो जिस भी स्थान पे चले जाएं और जहां भी जाकर बैठ जाएं तो उनके वहां बैठने से वह स्थान भी, उनके वहां उपस्थिति के कारण वह स्थान भी तीर्थ बन जाता है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि मुद मंगल में संत समाजू, जो जग जंगम तीर्थ राजू। कि संतों का जो समाज है वो तो चलता फिरता तीर्थ ही है, उसे तो तीर्थराज समझना चाहिए, तीर्थराज प्रयाग के समान उसे समझना चाहिए। और वहां पर अब प्रयाग में तीर्थराज में तो गंगा जी हैं, यमुना जी हैं, सरस्वती जी हैं, ये तीनों नदियों का संगम है वहां पर तीर्थराज प्रयाग में। तो गोस्वामी जी लिखते हैं कि राम भक्ति जहां सुरसरी धारा, संत रूपी समाज में, संत रूपी तीर्थराज में, संत रूपी तीर्थराज में क्या होता है कि जो राम की भक्ति है, जो प्रभु की भक्ति प्राप्त होती है संतों की कृपा से, वह जो है सुरसरी के समान है, वह गंगा जी के समान है। सुरसरी मतलब गंगा जी, जो देवलोक से उतरी हैं, स्वर्ग से उतरी हैं शिव जी की जटा में और फिर वहां से हिमालय में। तो फिर जो गंगा जी हैं वह क्या है? संतों के द्वारा प्राप्त होने वाली जो भक्ति है, संतों के द्वारा प्राप्त होने वाली जो साधना है, जो उपासना मार्ग है, जो साधना का ज्ञान का मार्ग है, वह क्या है? वह स्वयं गंगा जी हैं, वह स्वयं गंगा जी हैं। सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा, और जो माता सरस्वती हैं वो कौन है? संतों के मुख से निकलने वाले जो ब्रह्म विचार हैं, संतों के मुखारबिंद जो मिलने वाले विचार हैं, वह जो हमें विचार और प्रेरणा देते हैं, वह क्या है? वह सब के सब सरस्वती रूपा है।
तो गोस्वामी जी लिखते हैं कि राम भक्ति जहां सुर सरिधारा, सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा, विधि निषेध मैं कलिमल हरनी, विषि निषेध मैं कलिमल हरनी, करम कथा रविनंदनी बरनी, हरिहर कथा विराजति बेनी, सुरत सकल मुद मंगल देनी। विधि और निषेध, यह करो और यह ना करो, ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। ये जो कर्मों का ज्ञान मिलता है, यह क्या है? कलयुग को पापों के हरने वाली सूर्य तनया यमुना जी हैं, कालिंदी जी हैं। तो यह रविनंदनी बरनी, अर्थात रविनंदनी बरनी यमुना जी को यहां पर कलिमल हरनी कर्म कथा रविनंदनी बरनी, कि संतों से हमें क्या क्या मिलता है, संत समाज से हमें क्या क्या मिलता है। एक तो भक्ति मिलती है संत समाज के माध्यम से, तो वो भक्ति मिलने वाली जो भक्ति है वो तो गंगा जी हैं। भक्ति का मतलब यहाँ साधना उपासना, तो वो गंगा जी हैं। और फिर संत समाज से और क्या मिलता है जी? तो संत समाज से ब्रह्म विचार मिलते हैं, थॉट्स मिलते हैं, प्रेरणाएं मिलती हैं, शिक्षाएं मिलती हैं, तो वह सरस्वती जी हैं। सरस्वती जी भी मिल गई, अब बची यमुना जी। तो कर्मों का जो उपदेश मिलता है कि ये जो विवेक जागृत होता है कि ये कर्म करना है और ये कर्म नहीं करना है, ऐसा करना चाहिए कर्म और वैसा कर्म नहीं करना चाहिए, यह जो समझ पैदा होती है यह साक्षात यमुना जी की तरह है, यह साक्षात यमुना जी की तरह है। इसीलिए जो संत समाज है वो भी साक्षात तीर्थराज प्रयाग की तरह ही है। तो संत समाज को या संतों को, जो ज्ञानी संत हैं और जो हमें हम तक ज्ञान लेकर आते हैं और बहुत कुछ हमें बताते हैं जीवन के विषय में, जीवन को समझने में हमें बहुत सरलता हो जाती है। तो कर्म कैसे करने चाहिए, कैसा कर्म का विधान होना चाहिए, ये सब बातें वो समझाते हैं। तो इस प्रकार से कर्मों का जो उपदेश मिलता है और विधि निषेध क्या है, क्या करना है क्या नहीं करना है, इसका समझ पैदा होती है। तो ये जो समझ पैदा हुई है ये स्वयं यमुना जी हैं। तो संत समाज में ये सारी चीजें संत समाज में, इसलिए संत जो है वो स्वयं ही चलता फिरता तीर्थ है। आप तीर्थ यात्रा करने जाते हो कभी इधर कभी उधर, लेकिन संत जो है वो स्वयं ही चलता फिरता तीर्थ है। लेकिन संत कौन है जी? क्या कपड़े पहनकर आएगा? तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने तो बहुत कुछ इस विषय पे लिखा है। आदि गुरु शंकराचार्य के भज गोविंदम स्त्रोत से अगर समझेंगे तो संत होना यह ज्ञान का विषय है। संत होना यह ज्ञान का विषय है। संत होना कोई जिह्वा का विषय नहीं है, कोई वाणी का विषय नहीं है, यह ज्ञान का विषय है किसी का संत होना। तो ये हम हमें विचार करना चाहिए और भेदभाव दूसरी चीजों से दूर रहने चाहिए। आगे गोस्वामी तुलसीदास जी संत समाज की ही महिमा गाते हैं, अभी और गाते हैं और क्या लिखते हैं।
बटु विश्वास अचल निज धर्मा, तीर्थ राज समाज सुकर्मा। बटु विश्वास अचल निज धर्मा, तीर्थ राज समाज सुकर्मा, सबहि सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा। जो जिसका अपने धर्म पर अटल विश्वास है, अटल बटु विश्वास अचल निज धर्मा, तीर्थ राज समाज सुकर्मा, और शुभ कर्मों, कर्म ही उस तीर्थ राज का समाज है कि आप अच्छे कर्म करो। बटु विश्वास, अपने धर्म पे विश्वास करो, आप अच्छे कर्म करो, और सब देशों में सब समय सभी को सहज में यह प्राप्त होता है और आदरपूर्वक सेवन करने से क्लेशों का नाश होता है। तो आप भक्ति कीजिए, अपने धर्म में विश्वास रखिए और आप जो है शुभ कर्म कीजिए। शुभ कर्म ही उस तीर्थराज का समाज है। तो आप अच्छे कर्म कीजिए, साधना कीजिए, उपासना कीजिए, तो फिर संसार का प्रत्येक स्थान ही तीर्थ है, हर जगह ही तीर्थ है। आप तीर्थ में ही बैठे हो, तीर्थ यात्रा करोगे, लेकिन तुम अगर साधना करते हो और अपने अच्छे कर्म करते हो, पुण्य कर्म करते हो, शुभ कर्म करते हो, शुभ कर्मों में ही मन को लगाते हो और साथ ही साथ भक्ति भी करते हो और अपने निज धर्म में विश्वास रखते हो, तो फिर तो तुम तीर्थ में बैठे हुए हो। तुम्हें यह मानना चाहिए कि तुम तीर्थ में बैठे हुए। और ये संतों का जो चलता फिरता तीर्थ है तो कहीं भी पहुंच जाता है, कहीं भी चला जाता है। और जो यह ज्ञान रूपी तीर्थ जिसमें हम अपने धर्म पर विश्वास करना, शुभ कर्मों को करना, यही तीर्थ राज का समाज है कि शुभ कर्मों करने वाले लोग वहां रहते हैं। ये संपूर्ण जो कर्म विधान है, यह सब का सब कर्म विधान आप अगर करते हैं, अगर शुभ कर्मों को करते हैं, अपने धर्म में निज विश्वास रखते हैं, तो आप समझिए कि आप तीर्थराज में ही हैं। और ऐसा तीर्थराज हर जगह व्याप्त है, हर जगह व्याप्त है। सब ही सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा। सब समय सभी को सहज ही प्राप्त हो जाता है और आदरपूर्वक सेवन करने से क्लेशों का नाश होता है। इसलिए तीर्थ क्या है? गोस्वामी जी यहां पर एक और ध्यान आकृष्ट करते हैं कि लोग तीर्थ यात्राएं करते हैं, कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, तो तीर्थ यात्राएं करें, चलो ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन वास्तविक तीर्थ अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें मोक्ष चाहिए तो तीर्थ तो तुम्हारे घर में है, तीर्थ भी तुम्हारे भीतर है, अंतर्घट में है। पुराणों में मंत्र आता है, स्कंद महापुराण, भगवान शिव कहते हैं, इदम तीर्थमिदम तीर्थ भ्रमांति तमसा जना आत्म तीर्थम ना जानन्ति, तीर्थ भ्रमंती तामसा जना आत्म तीर्थम न जानन्ति कथम मोक्षम वरानने, कथम मोक्षम वरानने। कि हे पार्वती, उन्हें भला कैसे मोक्ष मिलेगा जो बाहर तो बहुत सारे तीर्थों की यात्रा कर लेते हैं, लेकिन अपना जो आत्म तीर्थ है उसको नहीं जानते।
तो गोस्वामी तुलसीदास जी पहले तो संत समाज रूपी तीर्थ की यात्रा करते, उसके बाद कहते कि अपने धर्म में दृढ़ रहो और अपना कर्म अच्छे से करो, शुभ कर्मों को करो और अपनी उपासना करो, अपनी साधना भक्ति करो, तो तुम जहां पर हो वहीं तीर्थ है फिर। और ऐसा तीर्थ हर जगह सुलभ है, सब ही सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेश। अकथ अलौकिक तीर्थ राउ देई सदफल प्रगट प्रभाव। वह तीर्थ राज अलौकिक और अकथनीय है एवं तत्काल फल देने वाला है, उसका प्रभाव प्रत्यक्ष है। तो तीर्थ को समझा रहे हैं। जगह जगह शास्त्रों में समझाया गया कि वास्तविक तीर्थ क्या है। तो पहले तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि संतों का समाज तीर्थ है, जिनके संपर्क करने से, जिनका समागम करने से, जिनका संग करने से हमें क्या क्या चीजें प्राप्त हो जाती हैं। तो राम, श्री रामचंद्र जी की भक्ति, हरि की भक्ति, प्रभु की भक्ति हमें प्राप्त होती है। और फिर कर्म उपदेश हमें प्राप्त होता है यमुना जी के रूप में। इस प्रकार से हमें ये चीजें प्राप्त हो जाती हैं। और ब्रह्म विचार जो सरस्वती स्वरूपा है, वो ब्रह्म विचार भी संतों से मिलता है। तो संत समाज ही तीर्थ है। मुद मंगल में संत समाजो जो जग जंगम तीर्थ राज। लेकिन फिर कहते हैं बटु विश्वास अचल निज धर्मा, तीर्थ राज समाज सुकर्मा, सभी सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा। अपने धर्म में अटल विश्वास रखना, सुकर्म करना, अच्छे कर्म करना। अगर कोई ऐसा जीवन जीता है तो वो निश्चय ही वो जहां है वहां तीर्थ है। सब ही सुलभ, ऐसा तीर्थ तो हर जगह सुलभ है। सब ही सुलभ सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा। और सेवा सेवा करने से, सादर आदर पूर्वक संत समाज की भी सेवा करने से क्लेशों का नाश हो जाता है। तो अकथ अलौकिक तीर्थ राव, जो तीर्थ राज है या तीर्थ राव लिखा गया है, जो तीर्थ राज है वह क्या अकथ है, अकल्पनीय है, अलौकिक है। बाहर से तीर्थ नहीं समझ में आएगा, ठीक, बाहर से कोई तीर्थ नहीं समझ में आएगा, भीतर से ही समझ में आएगा, संत समाज से ही समझ में आएगा, संतों के संग से ही समझ में आएगा। नहीं तो हम बाहर से तो लोग बहुत सारे तीर्थ यात्रा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको उसका लाभ नहीं है, क्योंकि जो वास्तविक तीर्थ है वह संत समाज से ही प्राप्त होता है और अंतर्मुखी होकर ही प्राप्त होता है, ध्यान योग से ही प्राप्त होता है। उसी को आत्मतीर्थम, जो आत्मतीर्थ को नहीं जानता उसकी भला मुक्ति कैसे हो सकती है, भगवान शिव कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गोस्वामी तुलसीदास जी आगे की कुछ और चर्चा करते हुए कहते हैं, सुनि समुझहि जन मुदित मन मज्जहि अति अनुराग, लहि चारि फल अछत तनु साधु समाज प्रयाग।
सुनी समुझही जन मुदित मन मज्जही अति अनुराग। लही चारी फल सुनी जो मनुष्य इस संत समाज रूपी तीर्थराज का का यात्रा करता है, तीर्थराज का प्रभाव समझता है, सुनता है और फिर अत्यंत प्रेम पूर्वक इसी तीर्थराज में गोते लगाता है, मतलब इनका संग करता है, समागम करता है संतों के तीर्थ में। वे इस शरीर के रहते ही धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, मतलब चार फल उनको मिल जाते हैं। चारि फल लही चारि फल अक्षत तनु साधु समाज प्रयाग। तो चार फलों की उनको प्राप्ति हो जाती है, जिसको यहां पर धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, कुछ लोगों का मानना है कि धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ही वो चार फल है, लेकिन ये चार पुरुषार्थ हैं। सुनी समुझही जन मुदित मन मज्जही अति अनुराग लही चार फल अछत तनु साधु समाज प्रयाग। साधु समाज रूपी जो प्रयाग है, साधु समाज रूपी जो तीर्थराज है, उससे चार फल मिलते हैं। और चार फल कौन कौन से मिलते हैं? तो यहां भी लिखा जा रहा है, सुनी समुझही जन मुदित मन मन मज्जही अति अनुराग लही चार फल। और हनुमान चालीसा पढ़ते उसमें भी आता है, श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी वर्णव रघुबर बिमल जसु जो दायक फलचारी। वहां पर भी ऐसी चर्चा आती है कि गुरु की वंदना करो और गुरु कृपा से चार फल मिलेंगे, लेकिन चार फल हैं कौन से? अब इन चार पुरुषार्थों को ही चार फल माना जाता है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो जी हाँ, यह भी है कि संत समाज से जो ज्ञान हमें मिलता है, जो विवेक हमें मिलता है, जो समझदारी हमें हमारे अंदर पैदा होती है और जो ज्ञान की शक्ति हमारे अंदर पैदा होती है, उससे यह संभव है कि अर्थ, धर्म, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, चारों पुरुषार्थ आपके हो जाएं। लेकिन गोस्वामी तुलसीदास जी गुरु से प्राप्त होने वाली चार और चीजें भी बताते हैं उत्तरकांड के अंदर। इसलिए मुख्य रूप से गुरु से प्राप्त होने वाले चार फल वही हैं। और वो क्या कहते हैं कि बिन गुरु होई के ज्ञान, ज्ञान की होई विराग बिनु, सुख की लही हरि भक्ति बिनु। तो चार चीजों का नाम ले लिया उन्होंने, जो बिना संत समाज के संभव नहीं है, बिना गुरु के संभव नहीं है। और वो क्या है? ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख। ये चार चीजें, ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख, जो कि संत समाज से गुरु कृपा से ही संभव है। ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख, बिन गुरु होई के ज्ञान, ज्ञान के होई विराग बिन। बिना गुरु के ज्ञान नहीं, वैराग्य नहीं, भक्ति नहीं, सुख नहीं। तो इसीलिए गुरु कृपा से यह चार चीजें प्राप्त होती हैं, ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख। ये चार फल भी प्राप्त होते हैं। उनको भी चार फल विद्वानों ने कहा है। और साथ ही अर्थ धर्म काम मोक्ष, ऐसा भी हमारे जीवन में घटनाएं घटती हैं, ऐसी भी चीजें होती हैं, तो इसीलिए यह सब का भी संत समाज कैसे हमें मोक्ष को प्राप्त करना है संसार में रहते हुए, वो हमें सिखाते भी हैं। तो अर्थ धर्म, धर्म अर्थ काम मोक्ष सारी चीजें प्राप्त होती हैं और इसी से संपूर्ण काम होकर जीव पूर्णता को प्राप्त कर लेता है, मोक्ष को प्राप्त कर लेता है। तो विचार करने की आवश्यकता है हमें इस विषय पर और विचार कर कर आगे बढ़ जाने की आवश्यकता है, ज्ञान को प्राप्त करने की आवश्यकता है। ठीक है, तो यह है ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और क्या है, शाश्वत सुख, ये चार फल प्राप्त होते हैं। साधु समाज प्रयाग में डुबकी लगाने से, साधु समाज प्रयाग में स्नान लगाने से। अब साधु समाज प्रयाग में स्नान लगाने का मतलब क्या है? प्रयाग चले जाओ और वहां पर बहुत सारे भीड़ में साधु लोग नहा रहे हैं, आप भी उसमें बीच में घुस जाओ, बस हो गया। और क्या? क्या गोस्वामी जी इसी को कह रहे हैं यहां पर? जी नहीं। अगर इसी को कहना था तो मुद मंगल में संत समाजू जो जग जंगम तीर्थ राजू, ये कहने की जरूरत नहीं पड़ती। ठीक, ये कहने की फिर आवश्यकता नहीं पड़ती। इसीलिए जो लेना है और जहां डुबकी लगाना है वह तो ब्रह्म विचार है, वह तो संगम है, वो संगम है जहां पर राम भक्ति रूपी गंगा बहती है, जहां पर ब्रह्म विचार रूपे सरस्वती जी बहती हैं और जहां पर कलयुग के ताप का हरण करने वाली, कर्म दोष का हरण करने वाली यमुना जी जहां बहती हैं, वो तीर्थराज प्रयाग है। तो इस प्रकार से गोस्वामी जी ने संत समाज को ही प्रयाग मानकर, तीर्थराज मानकर यहाँ पर बात कर रहे हैं। और इस तीर्थराज से चार फल की प्राप्ति होती है, ज्ञान, वैराग्य, फिर और क्या, ज्ञान वैराग्य के अलावा भक्ति और शाश्वत सुख, ज्ञान वैराग्य भक्ति शाश्वत सुख, इस प्रकार से चार फलों की प्राप्ति भी बताई गई है गुरु कृपा से होने वाली। तो ये चार फल मिलते हैं। और तीर्थराज का रहस्य, तीर्थराज प्रयाग का रहस्य गोस्वामी तुलसीदास जी ने यहां पर बताया है रामचरितमानस की इस चर्चा में। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपके टिप्पणियों को देख लेते हैं, क्या कहते हैं। गुरुदेव हरिमोहन गुप्ता जी, आप तो अवतारवाद का खंडन करते हैं और अभी समर्थन करते हैं, जबकि वाल्मीकि राम को आदर्श राजा प्रस्तुत करते हैं। तुलसी की रचना सुंदर है, पर जीवन जीने के लिए, क्या जीवन जीने के लिए? रामचरित रची शिव ने अपने हृदय में रखा, बाद में सती को सुनाए, इसलिए रामचरितमानस। प्रणाम। रामचरित रची शिव ने अपने हृदय में रखा, बाद में सती को सुनाए, इसलिए रामचरितमानस। हाँ, यह भी एक कारण है, आप यह भी कारण कह सकते हैं, लेकिन यहां गोस्वामी तुलसीदास जी जिस तरह की चर्चा कर रहे हैं वो चर्चा साइकोलॉजिकल है, मानस की चर्चा है, जनमानस की चर्चा है, प्रत्येक मनुष्य के मन की चर्चा है। अभी आइए, ऐसी ऐसी बातें आएंगी, अभी ऐसी ऐसी बातें आएंगी। और रही बात रामचरित्र, वो तो लिख ही रहा है कि मैं दिव्य दृष्टि से देखकर राम का चरित्र लिख रहा हूं, ऐसा नहीं लिख रहा हूं। विक्रम सिंह जी, शंकर प्रसाद जी, एस के मिन्हास जी, गौरव सिंह, विक्रम सिंह, बहुत अभिनंदन है। स्मिता सावंत जी, हरिंद्र सिंह जी, अवनी प्रधान, राकेश मराठे, जलाराम रायका, राजू पाल, माँ राजेश्वरी जी, स्मृति रस्तोगी, बिसलाल बहादुर सिंह जी, जोंती दत्ता, रमेश पेशवानी जी, अर्जन भाई चौहान, बिंदेश्वरी मिश्रा, माधुरी कोल्हे, विनोद कुमार सूद, सविता नायक जी, चितरंजन बरुआ जी, उषा श्रीवास्तव जी, रूपलाल विश्वकर्मा, शिवम भट्ट जी, रतन सिंह जी, भरत छबलानी जी, बहुत अभिनंदन है सभी का। अजीत जी, कन्हई कुमार जी, गंभीर शाह जी, उज्जवल छेत्री जी, पिंटू वासवा, योगेंद्र पंडित जी, बहुत अभिनंदन है। ए के त्यागी जी, भीखू कुचाड़िया जी, मोहन रावत, पंकज सोनी, हीरा राम गहलोत, पूनम सिंगला, रावत माइक्रो। परा और अपरा प्रकृति को एक बार इस पर चर्चा हो चुकी है, इस पर वीडियो पहले ही बन चुका है, ठीक है। इसके लिए आप उपनिषद के सीरीज में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपको मिलेगा परा अपरा प्रकृति की चर्चा जो है, ठीक। मुंडकोपनिषद में भी देख लीजिए, और आपको प्रश्नोपनिषद में भी संभवतः इसकी चर्चा है। गौतम दास जी, मोहित राव जी, असुरों को शक्तियां किसने दी? किसने दी? अपने कर्मों से उन्होंने ली। हाँ, जब कर्म उन्होंने किया, तपस्याएं की उन्होंने, तो उनको मिला। आत्मा और ब्रह्मा विष्णु और शिव में क्या? ब्रह्मा विष्णु भावनात्मक देव हैं, आत्मा परम तत्व है। कई बार चर्चा हो चुकी है इस विषय पर, तो पीछे के वीडियोस में, उपनिषद के वीडियोस में जाएं, चाहे विवेक चूड़ामणि सुने, इन सभी प्रश्नों का उत्तर इसमें मिल जाता है। तो विवेक चूड़ामणि का प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसको सुनिए, उसमें आपको मिल जाए। जयराम जी, हरीश डंगवाल जी, कल्पना बागड़े जी, बिमला शाह जी, ईश्वरित ओम तत्सत के पहले हरि क्यों लगाया जाता है? लगा दिया है बाद में लोगों ने। जैसे श्रीमद् भगवत गीता में ओम तत्सत लिखा हुआ है, तो वहां पे हरि शब्द का प्रयोग नहीं है, ठीक है। बाद में जो वैष्णवपंथी लोग थे उन्होंने हरि उसको लगाकर, क्योंकि वो हरि की उपासना करते थे, तो हरि ओम तत्सत उन्होंने ऐसे कर दिया। परंतु जहां पर यह ओम तत्सत की चर्चा मिलती है, जैसे श्रीमद् भगवत गीता में भी भगवान कृष्ण ने ओम तत्सत के बारे में समझाया है, तो हरि शब्द का प्रयोग वहां पे नहीं मिलता है, ठीक।
लाल बहादुर सिंह जी, गुरु कृपा कैसे मिलती है? साधना कीजिए, बताए हुए मार्ग पर चलिए, बस इतना ही उसी से होती है। जो ज्ञान मिला है उस पर चलिए। विवेक, इसके लिए गुरु कृपा कैसे होती है, इस बात को समझने के लिए विवेक चूड़ामणि सुन लीजिए। मैं यही आपको कहूंगा, उसमें चर्चा हुई है विवेक चूड़ा, क्योंकि जो गुरु कृपा है, देखिए अभी रामचरितमानस में बहुत सारी चर्चा आने वाली है, अभी तो गुरु की चर्चा हो रही है, अभी असंतों की चर्चा होगी, संतों की चर्चा हो रही है, असंतों की भी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो कहीं गुरु के नाम पर होने वाली अंधभक्ति को आप कृपा ना समझ लें गलती से, अंधेपन को आप कृपा ना समझ लें, अंधविश्वास को आप कृपा ना मान के बैठ जाएं। और कृपा है क्या चीज? ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख, इसका मिलना ही कृपा है। अगर मान लीजिए गुरु जी के शरण में गए, आपकी नौकरी लग गई बहुत अच्छी, आपका बिजनेस खूब अच्छा चल गया, व्यापार खूब अच्छा चल गया, तो क्या ये गुरु कृपा है? नहीं। ये चार फल मिलते हैं, ज्ञान, वैराग्य, भक्ति और शाश्वत सुख। तो जिसके अंदर ज्ञान वैराग्य ना उत्पन्न हुआ, उसके ऊपर क्या गुरु कृपा हुई? यह भी बात है। और फिर साथ ही साथ जो गुरु कृपा है वह एक समझने का विषय है, क्योंकि आदमी की जैसी बुद्धि होती है उसी हिसाब से वो सोचना शुरू कर देता है। तो इसलिए गोस्वामी जी आगे भी बहुत सारी बातें लिखने वाले हैं, बताने वाले हैं इस गुरु और संत के बारे में, तो वो स्पष्ट होगा। क्या कोई अपनी दिव्यता पहचानने लगता है? क्यों संदेह होता है ऐसा सुना है, माया उनकी भी परीक्षा लेती है। क्या कोई अपनी दिव्यता पहचानने, अपनी दिव्यता क्या पहचानेगा? हम्म, अपनी दिव्यता क्यों पहचाननी है? आप साधना मार्ग पर चलिए, दिव्यता जब तक दिव्यता पहचान में आ रही है, मतलब कि दिव्यता अभी सही से आई नहीं है। दिव्यता सही से तब आएगी जब सब कुछ सामान्य हो जाएगा, सब कुछ। हाँ, आप दूसरों के लिए साधारण नहीं रहेंगे, लेकिन आपके लिए सब कुछ साधारण और सामान्य हो जाएगा। ना कुछ दिव्य रहेगा, ना कुछ सामान्य रहेगा, सब कुछ ही आपके लिए बराबर हो जाएगा। तो जाकर आपके अंदर दिव्यता दूसरों को नजर आएगी, दूसरों को फिर आपके अंदर दिव्यता नजर आएगी। नहीं तो जब आप जितने सरल और सामान्य हो जाएंगे, उतनी शक्तियां और उतनी जो है दिव्यता आपके आप धारण कर पाएंगे, लेकिन आप सामान्य रहेंगे। तो इस तरह से ये विषय है। हम खुद को दिव्य अनुभव करने लगे तो अभी भ्रम है, फिर माया का खेल हो सकता है, ठीक है, ये चीज तो इसको समझने की आवश्यकता है।
और रामचरितमानस तुलसीदास जी ने कैसे लिखी, क्यों लिखी, ये तो कल ही चर्चा हो चुकी है, यह तो कल ही चर्चा हो चुकी है। और उन्होंने खुद श्लोक में, चौपाइयों में बता दिया कि भाई ऐसे ऐसे रचना कर रहा हूं, ऐसे ऐसे लिख रहा हूं, सुना ही आपने। चलिए ठीक है, तो इसी के साथ विराम देंगे। राम नाम रमन से लिया गया जो कान में कण कण में रमन करता है, जी सही बात है। ठीक है जिज्ञासु, इसी के साथ आज के विचारों को यहाँ पर विराम देंगे। और साथ ही यह मानस की चर्चा, यह महाकाव्य की चर्चा, इसमें पहले ही बताया जा चुका है, अलंकार, उपमा, यह सब चर्चा में लाते हैं। और गोस्वामी तुलसीदास जी लिख रहे हैं कि मैं अपने आनंद, अपने संतोष के लिए लिख रहा हूं, और समाज की वो कथा व्याप बता रहे हैं, समाज में क्या चलता है, गुरु का क्या महत्व है, ये सारी बातें वो कर रहे हैं। तो ये शास्त्र सम्मत एक चर्चा इसमें चलती है, हम ऐसा कहते हैं। उन्होंने खुद भी कहा है कि शास्त्रों से लेकर ही मैं इन बातों को लिख रहा हूं, लेकिन जो दिव्यता है, जो राम का जो चरित्र है, वो मुझे समझ में आ रही है, तो वो मुझे अपने DHYAN YOG से आ रही है, वो मुझे अपनी दिव्य दृष्टि से आ रही है, तब मैं राम के चरित्र का वर्णन करने जा रहा हूं। तो इस तरह से गोस्वामी तुलसीदास जी ने इसका वर्णन किया है, इसको समझाने की कोशिश की है। तो मानस की एक व्याख्या है, हम उसमें से जो आध्यात्मिक रस है, जो भक्ति रस है, जो अपने जीवन के लिए अच्छा है, उसे हम ग्रहण करें, उसे हम ग्रहण करें कि क्या हमारे जीवन के लिए बेहतर है, क्या हमारे जीवन के लिए अच्छा है। और यही उपदेश शास्त्रों का उद्देश्य होता है कि जीवन बेहतर हो, हम उस उपदेश को ग्रहण कर कर बातों को कुछ समझकर, और साथ ही साथ वो जो काल था उस काल के अनुकूल भी गोस्वामी तुलसीदास जी लिख रहे हैं, जिस काल में उन्होंने मानस की रचना की है। ठीक है, हो सकता है कि वर्तमान काल में कुछ बातें उस ढंग से सूट ना बैठे, लेकिन फिर भी उन बातों का महत्व होता है। लेकिन किसी विशेष काल में, परिस्थिति में उन बातों का विशेष ही महत्व हो जाता है। ठीक, यह भी एक हमें देखना पड़ता है, समझना पड़ता है, तब जाकर हम किसी अर्थ को सही से जान पाते हैं, समझ पाते हैं। तो मानस की चर्चा है, महाकाव्य है, बहुत रोचक बातें इसमें मिलती हैं। जैसे आज तीर्थराज की बात मिली, तो तीर्थराज किसे कहा है, तीर्थ किसे कहा जा रहा है मानस के अंदर, ये गोस्वामी जी बता रहे हैं और उसे समझा रहे हैं कि वास्तविक तीर्थ क्या है, तीर्थराज क्या है, और गुरु से प्राप्त होने वाला, संत समाज प्रयाग से प्राप्त होने वाले चार फल क्या है। तो इन सभी बातों की चर्चा वो कर रहे हैं। तो सुनते जाएं और करते जाएं। अभी कुछ ने कहा कि भाई आप अवतारवाद का खंडन करते हैं, नहीं, अवतारवाद को किसी दूसरे ढंग से स्वीकार करते हैं, दूसरे तरीके से। तुलसीदास जी क्या कहते हैं, और तुलसीदास जी यहाँ पर तो पूरी तरह से गोस्वामी तुलसीदास जी ने विशिष्ट अद्वैत की विचार विचारानुकूल ही अवतारवाद को लिया है, लेकिन फिर भी वो बहुत सारी बातें और भी करते हैं अवतार के विषय में, वो लिया जाएगा। तो वो दर्शन का विषय है। जब हम इसका आकलन करेंगे तो यह भी हम देखेंगे कि इस विषय में महर्षि पतंजलि ने क्या कहा है, अवतारवाद के विषय में वेदांत सूत्र अद्वैत शास्त्र क्या कहता है, केवल अद्वैत वेदांत क्या कहता है अवतारवाद के विषय में, उस पर आएंगे, उसका स्पष्टीकरण होगा, उसके लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अवतार को किस तरह से मानना चाहिए, किस तरह से नहीं मानना चाहिए। कर्म सिद्धांत है, जैसे मीमांसा है, पूर्व मीमांसा शास्त्र, वह अवतारों को नहीं मानती, वह तो ईश्वर निर्भरता को भी बिल्कुल नहीं मानती, इसकी कोई महत्व नहीं देती कि आप ईश्वर को मानो। लेकिन कर्मकांड, देवताओं की पूजा पाठ और देवी देवताओं का दान और दान पुण्य कर्म सिद्धांत, इन सबको मानती है। क्यों मानती है? क्योंकि निश्चय ही कर्म के कारण। जब श्री रामचंद्र जी के लिए कहा जा सकता है काहू न को सुख दुख कर दाता, निजकृत कर्म भोग सब भ्राता, ये क्या है? यह मीमांसा विचार है। यही मीमांसा पूर्व मीमांसा की विचारधारा है कि राम आ जाए, कृष्ण आ जाए, कोई बड़े से बड़ा आ जाए, सब कुछ कर्मों के अनुकूल ही चलेगा। तो कर्म की कितनी प्रधानता होती है उसको गोस्वामी तुलसीदास जी उसको भी समझा रहे हैं। अवतार आ जाएंगे तो क्या कर लेंगे? तुम पाप करोगे तो क्या तुम्हारा वो पाप को पुण्य में बदल देंगे? हम्म जी नहीं। कर्म सिद्धांत अपनी जगह पे काम करते रहेगा। इसीलिए कल्कि अवतार के ऊपर जो वीडियो है आप उसे पूरा लास्ट तक सुनिए, उसमें यही स्पष्ट किया गया है। अगर राम भी जाकर शबरी से मिल रहे हैं, केवट से मिल रहे हैं, तो उनके कर्मों का ही फल दे रहे हैं। उन्होंने जो तपस्या की है, साधना की है, उसी का फल प्रदान कर रहे हैं। ठीक है, तो इसीलिए हर परिस्थिति में वो कर्म सिद्धांत लागू होता ही रहेगा। प्रकृति का कर्म फल का जो सिद्धांत है वो लागू होगा ही होगा। अवतार आए, ब्रह्मा अवतार आए, कृष्ण आए, राम आए, चाहे जो भी आए, आपके कर्म का सिद्धांत वो लागू रहेगा। ठीक, पहले तो आप ये समझ लीजिए। अब आगे चल चर्चा करेंगे कि भाई कैसे कैसे अवतार की चर्चा हो रही है, गोस्वामी तुलसीदास जी क्या क्या लिख रहे हैं, क्या क्या समझा रहे हैं। तो चलिए ठीक है, अभी जो है विदा लेते हैं। और कोई बात अगर आपको ना जचे।
तो जरूर आपको अगर बुरा लग जाए तो क्षमा कर देना, चमड़े की जुबान है। जब गोस्वामी तुलसीदास जी क्षमा मांग सकते हैं अपनी लेखनी के लिए, कह सकते हैं कि भाई, और सबको प्रणाम कर सकते हैं, सबकी वंदना कर सकते हैं, तो इसीलिए यह समझ कर, क्योंकि हो सकता है कि हर व्यक्ति को हर बात अच्छी ना लगे। अब गोस्वामी जी ने रामचरितमानस लिखी, सबको अच्छी नहीं लगी, कई लोगों ने विरोध किया, कई बार इसको नष्ट करने का प्रयास किया गया, सबको अच्छी नहीं लगी रामचरितमानस की बातें, लेकिन फिर भी इसका प्रचार हुआ जनमानस के बीच, साधारण गृहस्थ लोगों के बीच में इसका बहुत प्रचार हुआ। कारण था सरल भाषा और रोचक तथ्य, रोचक ढंग से बातों को लिखना और प्रैक्टिकल बातें लिखना, प्रैक्टिकल बातें जो समाज में चल रही हैं उनको लिखना, समझाने की कोशिश करना। तो अब तीर्थराज है तो गोस्वामी जी कोई ये नहीं आपको आपको मना भी नहीं कर रहे कि आप तीर्थ यात्रा मत करो, लेकिन वो साथ में समझा रहे हैं कि भाई तुम बाहर तो सारे तीर्थों की यात्रा कर रहे हो, लेकिन जो संतों से प्राप्त होने वाला ज्ञान है और संत समाज रूपी जो तीर्थ है उसको तुम त्याग क्यों करके रखे हो, उसका लाभ क्यों नहीं उठा रहे हो? तुम ऐसे ज्ञानी महापुरुषों की शरण में क्यों नहीं जा रहे हो जिनके सानिध्य से तुम्हें तत्वज्ञान हो, आत्मज्ञान हो। वो वास्तविक तीर्थ है, वही वास्तविक तीर्थ है। पुराणों में भी वास्तविक तीर्थ आत्मा को, अद्वैत शास्त्र में भी, मांडुक्य उपनिषद में भी जो परम तीर्थ है वो स्वयं आत्मा ही है, उसी को बताया गया है। तो वो आत्मज्ञान देने वाले जो संत हैं, उस मार्ग पर ले जाने वाले संत हैं, उनका जो समाज है वो स्वयं ही चलते फिरते तीर्थ के समान है। उनका सानिध्य प्राप्त कर कर आत्मज्ञान की ओर आगे बढ़ना चाहिए व्यक्ति को, तो उसे संपूर्ण तीर्थ लाभ हो जाता है। तो तीर्थराज प्रयाग की यहाँ पर चर्चा फिर वो कर देते हैं। तो ये सब बातें एक थोड़ा सा अलग ढंग से गोस्वामी तुलसीदास जी ने तथ्यों को रखा है, प्रस्तुत किया है, जो कि समझने योग्य है, सुनने योग्य है, जानने योग्य है। तो चलिए विदा लेते हैं इसी के साथ। और मानस की इस चर्चा में अर्थ अनेकों आप निकाल सकते हैं, अनेकों कारण ढूंढ सकते हैं। हो सकता है कि आप ज़्यादा, अब हरिमोहन गुप्ता जी लिख रहे हैं कि रामचरितमानस इस प्रकार से इसलिए है, तो जरूर कोई तुलसीदास जी ने चौपाई लिखी होगी, वो चौपाई भी प्रस्तुत करते तो बड़ा अच्छा था। जरूर मानिए, अपनी विचारधारा ही मानिए, उसी को मैं आपको मानने के लिए कहूँगा। बाकी जो यहाँ पर वर्णन है वो वर्णन आगे बढ़ेगा, और आपको लगे कि भाई ये जो वर्णन किया जा रहा है इसमें मुझे आपत्ति है, तो आप क्षमा कर दीजिएगा, हमको अज्ञानी समझकर हम यही आपसे कहेंगे। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत आभार आप सभी का।